ओम शांति। आज बाबा के 4 December 2020 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज शुक्रिया दिवस पर हम सभी सबसे पहले जगत नियंता का हृदय की गहराइयों से शुक्रिया करते हैं, जो हमें प्रतिदिन ज्ञान योग सिखाकर जीवन जीने की कला सिखा रहे हैं। बहुत दिल से शुक्रिया है बाबा आपका, जो आपने हमें जीवन जीने की कला सिखाई। जीने के साथ साथ इस पुरानी दुनिया से बुद्धियोग कैसे हटाना है ये कला सिखाई। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कल हम सब ने बहुत सुंदर अभ्यास किया। खुश रहना है, खुशियाँ बांटनी है, अहम और वहम से मुक्त होकर विश्व कल्याणकारी बनना है, कर्म इंद्रियों से कर्म कराना है। मैं आत्मा देह की मालिक हूँ, इस स्मृति से कर्म इंद्रिय जीत बनना है। और भले सच की नाव हिलेगी डुलेगी पर डूब नहीं सकती। बहुत सुंदर बातें कल हमने अभ्यास की और अनुभव किया कि किसी के लिए भी ये सर्टिफिकेट नहीं बनाना कि आत्मा बदल नहीं सकती। किसी में बदलाव कभी भी आ सकता है, केवल शुभ भावनाओं की ताकत होनी चाहिए। आज के मधुर महावाक्यों में बाबा ने विशेष कहा कि बाबा किन बच्चों को देखकर खुश होते हैं, किन्हें देखकर खुश होते हैं? बाबा उन बच्चों को देखकर बहुत खुश होते हैं जो सेवा के लिए तैयार रहते हैं, ईश्वरीय सेवा के लिए सदा हाँ जी करते हैं। हमें अपने आप को बाबा की सेवा के लिए सदा तैयार रखना है कि जी बाबा मैं आपकी सेवा के लिए तैयार हूँ। बाबा बहुत खुश होते हैं उन बच्चों को देखकर जो फॉलो फादर करते हैं, एक दूसरे को नहीं देखते, बाबा को देखते हैं, जिनका पढ़ाई पर बहुत अटेंशन है। फिर बाबा ने याद दिलाया कि बाबा श्रृंगार करने के लिए आए हैं। हर रोज़ की मुरली सुनना ये आत्मा का श्रृंगार है, योग करना ये श्रृंगार है, जीवन की अच्छी धारणाएं रखना ये श्रृंगार है। बाबा हमारा श्रृंगार करने के लिए आए हैं, तो बाबा कहते हैं श्रृंगार को कभी खराब नहीं करना। कभी-कभी हम पर चिंतन करके श्रृंगार को खराब कर देते हैं। फिर बाबा ने बहुत सुंदर बात कही जो बड़ी यूनिक बात है कि मनन शक्ति के द्वारा अपनी बुद्धि को शक्तिशाली बनाओ। आपकी जो मनन शक्ति है इसी से आपकी बुद्धि दिव्य बन जाती है। जब माया आती है तो वो सबसे पहले आपकी स्मृतियों पर प्रहार करती है, आपको अच्छी बातें भुला देती है। भक्ति में भी सिमरन का महत्व है, ज्ञान मार्ग में भी स्मृति की शक्ति का बड़ा महत्व है। ज्ञान की बातों का मनन करते करते हमें शक्तिशाली बनना है। बाबा ने कहा इसी से आप मास्टर सर्वशक्तिवान बन जाते हो।
अब हम सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य बाबा के शब्दों में। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बेहद का बाबा आया है तुम बच्चों का ज्ञान से श्रृंगार करने। बेहद का बाबा आया है तुम बच्चों का ज्ञान से श्रृंगार करने। ऊंच पद पाना है तो सदा श्रृंगारे हुए रहो। क्वेश्चन है, किन बच्चों को देखकर बेहद का बाप बहुत खुश होते हैं? जो बच्चे सर्विस के लिए एवर रेडी रहते हैं, अलौकिक और पारलौकिक दोनों बाबा को पूरा फॉलो करते हैं। ब्रह्मा बाबा को, शिव बाबा को पूरा फॉलो करते हैं। ज्ञान योग से आत्मा को श्रृंगारते हैं, पतितों को पावन बनाने की सेवा करते हैं। ऐसे बच्चों को देख बेहद बाप को बहुत खुशी होती है। बाबा की चाहना है मेरे बच्चे मेहनत करके ऊंच पद पाएं। क्या चाहना है? मेरे बच्चे मेहनत करके ऊंच पद पाएं। ओम शांति। रूहानी बाप रूहानी बच्चों प्रति कहते हैं, मीठे मीठे बच्चे, जैसे लौकिक बाप को बच्चे प्यारे लगते हैं, वैसे बेहद बाप को बेहद के बच्चे प्यारे लगते हैं। बाबा को हम सब बच्चे बहुत प्यारे लगते हैं। बाबा बेहद का बाप है। बाबा बच्चों को शिक्षा सावधानी देते हैं कि बच्चे ऊंच पद पाएं। ये बाबा की चाहना होती है। तो बेहद के बाप की भी इच्छा है बच्चों को ज्ञान योग के गहनों से श्रृंगारते रहते हैं। तुम्हें दोनों बाप बहुत अच्छी रीति श्रृंगारते हैं कि बच्चे ऊंच पद पाएं। अलौकिक बाप भी खुश होते हैं तो पारलौकिक बाप भी खुश होते हैं। अलौकिक बाप ब्रह्मा बाबा, पारलौकिक बाप शिव बाबा। जो अच्छी रीति पुरुषार्थ करते हैं उन्हें देखकर गाया जाता है फॉलो फादर। जो अच्छा पुरुषार्थ कर रहे हैं समझो वो फॉलो फादर कर रहे हैं। तो दोनों को फॉलो करना है। एक है रूहानी बाप, दूसरा है अलौकिक फादर। तो पुरुषार्थ करके ऊंच पद पाना है। तुम जब भट्टी में थे तो सबका ताज सहित फोटो निकाला गया था। बाबा ने समझाया लाइट का ताज कोई होता नहीं, ये एक निशानी है पवित्रता की जो सबको देते हैं। ऐसे नहीं कि कोई सफ़ेद लाइट का ताज होता है, ये पवित्रता की निशानी समझाई जाती है। पहले पहले तुम रहते हो सतयुग में, तुम थे ना, तुम ही थे ना। बाबा याद कर रहे हैं कि बाबा ने जब भट्टी प्रारंभ की तो बाबा ने सबका फोटो खिंचवाया था कि एक तरफ आपका ब्राह्मण स्वरूप जब आपके ऊपर लाइट का ताज है, दूसरी तरफ श्रृंगारे हुए रतन जड़ी ताज वाले सजे सजाए रूप में, ताकि याद रहे कि हम ही देवी देवता थे, फिर हम बन रहे हैं। तो बाबा कहते हैं उसमें जो लाइट का क्राउन है ना, वो प्योरिटी का सिंबल है, इसलिए लाइट का ताज भी दिखाया था। तुम ही रहते हो सतयुग में, तुम थे ना।
बाबा भी कहते आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल। तुम बच्चे ही पहले पहले आते हो, फिर पहले तुम्हें ही जाना है। मुक्ति धाम के गेट तुम्हें खोलने हैं। तुम बच्चों को बाबा श्रृंगारते हैं, स्वयं भगवान हमारा श्रृंगार करते हैं। पियर घर में वनवाह में रहते हैं। इस समय तुम्हें भी साधारण रहना है, ना ऊंच ना नीच। बाबा भी कहते साधारण तन में प्रवेश करता हूँ, कोई भी देहधारी को भगवान नहीं कह सकते हैं। बाबा कहते आपको बहुत सिंपल रहना है, आपका रहने का स्टैंडर्ड ना तो बहुत हाई ना बहुत लो, मध्यम होना चाहिए। कोई भी देहधारी को भगवान नहीं कह सकते। मनुष्य मनुष्य की सदगति कर नहीं सकते, सदगति गुरु करते हैं। मनुष्य साठ वर्ष के बाद वानप्रस्थ लेते हैं, फिर गुरु करते हैं। ये भी रस्म अभी की है जो फिर भक्ति मार्ग में चलती है। आजकल तो छोटे बच्चों को भी गुरु करा देते हैं, भले वानप्रस्थ अवस्था नहीं है परंतु अचानक मौत हो जाता है, इसलिए बच्चों को भी गुरु करा देते हैं। जैसे बाबा कहते तुम सब आत्माएं हो, हक है वर्षा पाने का। वो कह देते गुरु बिन छोड़ नहीं पाएंगे, अर्थात ब्रह्म में लीन नहीं होंगे। तुम्हें तो लीन नहीं होना, ये भक्ति मार्ग के अक्षर है। आत्मा परमात्मा के प्यार में समा जाती है, उसी को वहां पर लीन होना कहा गया। वास्तव में तो लीन होते नहीं, अगर लीन हो जाए समझो अस्तित्व ही समाप्त हो जाए। आत्मा तो स्टार मिसल है, बिंदी है, बाबा भी बिंदी है। उस बिंदी को ही ज्ञान सागर कहा जाता है। तुम भी छोटी आत्मा हो, उसमें सारा ज्ञान भरा जाता। तुम फुल ज्ञान लेते हो, पास भी डोनर होते हो ना। ऐसे नहीं कि शिवलिंग कोई बड़ा है, जितनी बड़ी आत्मा है उतना ही परमात्मा है। आत्मा परम धाम से आती है पार्ट बचाने। ध्यान से समझेंगे हम इस चीज को। आत्मा भी बिंदु रूप है, बाबा भी बिंदु रूप है। निशानी के लिए शिवलिंग बड़ा बना लेते हैं और शालिग्राम छोटे बनाते हैं। बाबा कहते हैं ऐसे कोई बड़ा नहीं है बाबा। बाबा कहते हैं मैं भी वहां से आता हूँ, परंतु मुझे अपना शरीर नहीं, मैं रूप भी हूँ बसंत भी हूँ। परमात्मा स्वरूप में ज्योति स्वरूप है, उनमें सारा ज्ञान भरा हुआ है। ज्ञान की वर्षा बरसाते हैं तो सब मनुष्य पाप आत्मा से पुण्य आत्मा बन जाते हैं। बाप गति सदगति दोनों देते हैं। तुम सदगति में जाते हो, बाकी सब गति में अर्थात घर जाते हैं। वो है स्वीट होम। गति का अर्थ है परम धाम में जाना, सदगति अर्थात सतयुग में चले जाना। बाबा ने कहा बाप गति सदगति दोनों देते हैं। तुम सदगति में जाते हो, बाकी सब गति में अर्थात घर में जाते हैं। वह स्वीट होम। आत्मा ही कानों द्वारा सुनती है। बाबा कहते हैं मीठे मीठे बच्चे, अब वापस घर जाना है। क्या करना होगा उसके लिए?
घर चलने की तैयारी, पवित्र बनना है। पवित्र बनने बगैर कोई भी वापस नहीं जा सकते। मैं सबको ले जाने आया हूँ। आत्माओं को शिव की बारात कहते हैं। अब शिव बाबा शिवालय की स्थापना कर रहे हैं, फिर रावण आकर वैशाल्य स्थापन करते हैं। वाम मार्ग को वैशाल्य कहा जाता। बाबा के पास बहुत बच्चे हैं जो शादी करके भी पवित्र रहते हैं। सन्यासी कहते हैं ये तो हो नहीं सकता है जो दोनों इकट्ठे रहें और पवित्र रहें। यहाँ समझाया जाता कि इसमें प्राप्ति बहुत है। कैसे रह सकते हैं? क्योंकि हमें प्राप्ति बहुत है, वो भी एक जन्म के नहीं, 21 जन्म के लिए। पवित्र रहने से 21 जन्मों की राजधानी मिलती है, तो एक जन्म पवित्र रहना कोई बड़ी बात थोड़ा ही है। बाबा कहते तुम काम चिता पर बैठ बिल्कुल काले बन गए। काम चिता पर बैठ काले बन गए। श्री कृष्ण के लिए कहते गोरा और सांवरा, श्याम सुंदर। ये समझाने इस समय की है। काम चिता पर बैठने से सांवरे बन गए। अब बाबा तुम्हें गोरा बनाने के लिए आए हैं। बाबा को याद करना है। बाबा आप कितने मीठे हो, कितना मीठा वर्षा देते हो, हमें मनुष्य से देवता मंदिर लायक बनाते हो। ऐसे ऐसे अपने से बातें करनी है, मुख से कुछ बोलना नहीं है। बाबा कहते भक्ति मार्ग में आप मास्टर को कितना याद करते आए, अब आकर के मिले हो। बाबा आप कितने मीठे हो, आपको हम क्यों नहीं याद करेंगे। आपको ही प्रेम का, शांति का सागर कहते हैं। आप ही वर्षा देते हो, बाकी प्रेरणा से कुछ भी मिलता नहीं। बाबा तो सम्मुख आके बच्चों को पढ़ाते हैं। ये पाठशाला है। समझेंगे हम इस चीज़ को कि ये पाठशाला है। बाबा सम्मुख आकर के पढ़ाते हैं। बाबा कहते हैं मैं तुम्हें राजाओं का राजा बनाता हूँ, ये राजयोग है। अभी तुम मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन को जान गए हो। तीनों लोकों को आप जान गए हो। मूल वतन परम धाम को कहते हैं, फिर सूक्ष्म वतन, फिर ये साकार वतन जिसे स्थूल वतन कहते हैं। इतनी छोटी आत्मा कैसे पार्ट बजाती है, है भी बना बनाया। इसे कहते हैं अनादि अविनाशी वर्ल्ड ड्रामा। ये ड्रामा फिरता रहता है, इसमें संशय की बात नहीं। बाबा सृष्टि के आदि मध्यंत का राज समझाते, तुम स्वदर्शन चक्रधारी हो। बाबा सृष्टि के आदि मध्यंत का राज समझाते, आप स्वदर्शन चक्रधारी हो। तुम्हारी बुद्धि में सारा चक्र फिरता रहता है, उससे पाप कट जाते हैं। अब तुम हो संगम युग पर, यहाँ ढेर मनुष्य, सतयुग में बहुत थोड़े होते हैं। स्थापना फिर विनाश होता है। अभी अनेक धर्म होने के कारण कितना हंगामा है। तुम 100% सॉल्वेंट थे, 84 जन्म के बाद 100% इनसॉल्वेंट बन गए। पहले कितने साहूकार थे, जन्म पुनर्जन्म लेते बिल्कुल दिवालिये जैसे हो गए। अब बाबा आके सबको जगाते हैं, जागो।
सतयुग आ रहा है। सत्य बाप तुम्हें 21 जन्मों का वर्षा देते हैं। भारत ही सचखंड बनता है, बाबा सचखंड बनाते, झूठखंड फिर कौन बनाता है? पांच विकार रूपी रावण झूठखंड बनाते हैं। रावण का कितना बड़ा बुत बनाते हैं, फिर उसको जलाते हैं, क्योंकि ये नंबर वन दुश्मन। मनुष्यों को ये पता नहीं कब से रावण का राज्य हुआ। बाबा समझाते आधा कल्प है राम राज्य, आधा कल्प है रावण राज्य। बाकी रावण कोई मनुष्य नहीं जिसे मारना है। इस समय सारी दुनिया पर रावण राज्य है। बाबा आकर राम राज्य स्थापन करते हैं, फिर जय जयकार हो जाती है, वहाँ सदा खुशी रहती है। वो है ही सुखधाम। इसको कहा जाता पुरुषोत्तम संगम युग। बाबा कहते इस पुरुषार्थ से तुम ये बनने वाले हो। तुम्हारे चित्र बहुत बनाए, बहुत आए, फिर सुनते सुनंती कथंती भागंती हो गए। बहुत सारे बच्चे आए, फिर बाबा कहते किसी कारण से कोई कोई छोड़ के चले गए। उसके लिए बाबा शब्द यूज करते हैं आश्रयवत सुनंती। पहले बड़े आश्चर्य से सुना, अरे भगवान पढ़ाते हैं, औरों को भी सुनाया, फिर खुद ही छोड़कर चले गए। बाबा आकर तुम बच्चों को बहुत प्यार से समझाते हैं। बाप टीचर प्यार करते हैं, गुरु भी प्यार करते हैं। सतगुरु का निंदक ठोर ना पाए। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट सामने है, उन गुरुओं के पास एम ऑब्जेक्ट कोई होती नहीं, वो कोई पढ़ाई नहीं, ये पढ़ाई है। इसे कहते हैं यूनिवर्सिटी कम हॉस्पिटल, जिससे तुम एवर हेल्दी वेल्दी बन जाते हो। ध्यान से समझेंगे, जो बाबा के सेवा केंद्र हैं, ये यूनिवर्सिटी भी है। हर दिन हम स्टडी कर रहे हैं, हम सब गॉडली स्टूडेंट हैं, गॉड खुद हमारे टीचर हैं। साथ साथ ये हॉस्पिटल भी है, क्योंकि हर आत्मा का इलाज चल रहा है। हर एक पांच विकारों की बीमारी से ग्रसित है तो बाबा आकर के उससे मुक्त करते हैं। इसलिए बाबा कहते तुम हेल्दी वेल्दी बन जाते हो। यहाँ है झूठ की दुनिया, गाते हैं झूठी काया झूठी माया झूठा सब संसार। सतयुग है सचखंड, वहाँ हीरे जवाहरात के महल होते हैं। सोमनाथ का मंदिर भी भक्ति मार्ग में बनाया। कितना धन था जो मुसलमानों ने आके लूटा, बड़ी बड़ी मस्जिदें बनाई। बाबा तुम्हें कारुण का खजाना देते हैं। शुरू से तुम्हें सब साक्षात्कार कराते आए। अल्लाह अवलदीन बाबा है ना, पहला पहला धर्म स्थापन होता वो है डीटीज्म। जो धर्म नहीं है वो फिर से स्थापन होता है। सब जानते हैं प्राचीन सतयुग में इनका राज्य था। जब सतयुग था तो श्री लक्ष्मी श्री नारायण का राज्य था, उनके ऊपर कोई नहीं। जीटी राज्य कोई पैराडाइज कहा जाता। अब तुम जानते हो फिर औरों को बताना है, सबको कैसे पता पड़े कि कोई उलाहना ना दे कि हमें तो पता ही नहीं चला।
तुम सबको बताते हो फिर भी बाबा को छोड़ के चले जाते हैं। बाबा कहते हैं आप सबको संदेश देते रहो ताकि कोई ये ना कहे कि भगवान आया, उसने ज्ञान सुनाया, राजयोग सिखाया, हमें पता ही नहीं चला। आपको जो भी मिले उसको संदेश देना है, उस पर विश्वास करे ना करे, चले ना चले, लेकिन आपको अपना कर्तव्य करना है। बाबा ने कहा तुम सबको बताते हो फिर भी बाबा को छोड़कर चले जाते हैं। हिस्ट्री मस्ट रिपीट। बाबा के पास आते हैं, बाबा पूछते हैं पहले कभी मिले हो? साकार में भी बाबा पूछते थे पहले कभी मिले हो? कहते हैं हाँ बाबा, पाँच हजार वर्ष पहले हम आपसे मिले थे, बेहद का वर्षा लेने आए थे। कोई आकर सुनते हैं, कोई को साक्षात्कार होता, ब्रह्मा का तो वो याद आता है। फिर कहते हैं हमने यही रूप देखा था। बाबा बच्चों को देख के खुश होते, तुम्हारी अविनाशी ज्ञान रत्नों से झोली भर रही है। अब हमारी झोली ज्ञान रत्नों से भरती जा रही है। चेक योरसेल्फ, भर रही है, कहीं बह तो नहीं रही। अच्छे से भरना है अपने आप को ज्ञान योग से। ये पढ़ाई है, सात दिन का कोर्स लेके फिर कहीं भी रहकर मुरली सुन सकते हो, मुरली के आधार पर चल सकते हो। सात दिन में इतना समझाएंगे जो फिर मुरली को समझ सकेंगे। सात दिन का पहले कोर्स होता है, बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं, उसके बाद फिर मुरली को समझ सकेंगे। बाबा बच्चों को सब राज अच्छी रीति समझाते हैं। किसी नए को भी हमें पहले कोर्स के लिए ही प्रेरित करना है कि पहले आप ज्ञान को समझो, परमात्मा ने क्या-क्या ज्ञान सुनाया। फिर मुरली सुनते सुनते हम और बाबा के समीप आ जाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, कुछ सेकंड के लिए याद करें आज की मुख्य बातें कौन सी हैं। सिट इन साइलेंस, मन ही मन रिवाइज करेंगे और फिर नोट करेंगे। स्वदर्शन चक्र फिर आते पापों को भस्म करना है, रूहानी पढ़ाई से अपना पद श्रेष्ठ बनाना है, किसी भी परिस्थिति में आंसू नहीं बहाने हैं। ये वानप्रस्थ अवस्था में रहने का समय है, इसलिए वनवाह में रहना है, बहुत साधारण रहना है, बहुत सिंपल रहना है, ना बहुत ऊंच ना बहुत नीच। वापस जाने के लिए आत्मा को संपूर्ण पावन बनाना है। घर जाना है तो जिस रूप में आए थे उसी रूप से पावन बन के जाना है। वरदान है मनन शक्ति द्वारा बुद्धि को शक्तिशाली बनाने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भव। मनन शक्ति द्वारा बुद्धि को शक्तिशाली बनाने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भव। मनन शक्ति ही दिव्य बुद्धि की खुराक है। ऐसे भक्ति में सिमरन करने के अभ्यासी हैं, ऐसे ज्ञान में स्मृति की शक्ति है। इस शक्ति द्वारा मास्टर सर्वशक्तिवान बनो। रोज अमृत वेले अपने एक टाइटल को स्मृति में लाओ, मनन करते रहो तो मनन शक्ति से बुद्धि शक्तिशाली बन जाएगी। मनन करते करते बुद्धि शक्तिशाली बन जाएगी। शक्तिशाली बुद्धि के ऊपर माया का वार नहीं हो सकता, परवश नहीं हो सकते, क्योंकि माया सबसे पहले व्यर्थ संकल्प रूपी बाण द्वारा दिव्य बुद्धि को ही कमजोर बना देती है। इस कमजोरी से बचने का साधन है मनन शक्ति। ज्ञान की बातों का बार बार मनन करके हमें स्वरूप बन जाना है, अपनी बुद्धि को शक्तिशाली बन जाना है, ताकि हम माया से बच सकें। स्लोगन है, आज्ञाकारी बच्चे ही दुआओं के पात्र हैं। आज्ञाकारी बच्चे ही दुआओं के पात्र हैं। दुआओं का प्रभाव दिल को सदा संतुष्ट रखता है। जब हम आज्ञा का पालन करते हैं, उसके रिटर्न में दुआएं प्राप्त होती हैं और जिस आत्मा को दुआएं मिलती हैं वो सदा संतुष्ट रहता है। आज हम अभ्यास करेंगे, मैं आत्मा मास्टर सर्वशक्तिवान, जो शक्ति सर्वशक्तिवान में है वही शक्तियां उसने मुझे भी दी हैं।
ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने। उसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।